कल हमने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी जहाँ हमारे महासचिव संगठन और कोषाध्यक्ष भी मौजूद थे और विषय था, आपको मैं याद दिला दूँ, जो कर आतंकवाद हमले हो रहे हैं कांग्रेस पार्टी पर और कांग्रेस पार्टी को आर्थिक रूप से अपंग बनाने की प्रयास की जा रही है, जो बीजेपी सरकार, मोदी सरकार लगी हुई है, उसके बारे में जो कुछ जानकारी हमारे पास थी हमने आपके द्वारा देश के सामने रखा। ये नोटबंदी को आगे ले चलता है। 1900 2016 में नोटबंदी हुआ था और जो अभी कांग्रेस पार्टी के खिलाफ एक अभियान चलाया जा रहा चलाया जा रहा है मोदी सरकार के द्वारा, ये खाताबंदी है। ये नोटबंदी नहीं है, ये खाताबंदी है। हमारे सारे खाते को बंद करने की कोशिश की जा रही है, पर हम इस इससे हम डरते नहीं हैं, हम लड़ रहे हैं एपेलेट ट्राइब्यूनल में और अगर ज़रूरत पड़े हम न्यायालय में भी जाएँगे। पर आज जो विषय कल मैंने जिक्र किया था संक्षिप्त में, पर आज जो मैं विषय लेना चाहता हूँ, ये अगर कांग्रेस पार्टी के खिलाफ जो किया जा रहा है, एक तरफ से उत्पीड़न की राजनीति और प्रतिशोध की राजनीति को दर्शाता है, आज जो मैं विषय उठा रहा हूँ वो हफ्ता वसूली का प्रतीक है। ये ब्लैकमेल की राजनीति है और जिस तरीके से ED, CBI और इनकम टैक्स की संस्थाएँ का दुरुपयोग हुआ है, कल पॉलिटिकल पार्टी, राजनीतिक दल के खिलाफ जो कार्रवाई की गई थी उसके बारे में हमने जानकारी दी और आज मैं आपको जानकारी देना चाहता हूँ कि यही संस्थाएँ हमारी निजी कंपनियों के खिलाफ किस तरीके से दुरुपयोग हो रहा है ताकि उनसे चंदा लिया जाए, हफ्ता वसूली की जाए। आज सुबह हमारे महासचिव संगठन के सी वेणुगोपाल जी ने वित्त मंत्री को एक खत भी लिखा है। ये रहे खत, इसकी कॉपी आपको मिल जाएगी। तीन बजे का खत है, इसमें सारे डिटेल हैं और ये जानकारी कई डिजिटल न्यूज़ साइट में भी प्रकाशित हुए हैं और ये सारी जानकारी इलेक्शन कमीशन, चुनाव आयोग के वेबसाइट से ही प्राप्त हुए हैं।
ये कॉपी, इन खत की कॉपी आपको मिल जाएगी। आज सुबह ही हमने, हमारे महासंघ सचिव संगठन ने वित्त मंत्री को खत लिखा है इसके बारे में। और मोटे तौर से ये बात ये है कि 2018-19 और 2020-23 वित्तीय वर्षों में, इन चार वर्षों में करीब 30 निजी कंपनियों के खिलाफ ED की कार्रवाई की शुरुआत हुई, CBI की जाँच की शुरुआत हुई, इनकम टैक्स की जाँच की शुरुआत हुई। करीब 30 कंपनियाँ हैं। इसके नाम भी इलेक्शन कमीशन के वेबसाइट में मौजूद हैं, आप देख सकते हैं। ये प्रकाशित भी हुआ है कुछ कंपनियों के नाम। 30 कंपनियाँ हैं जिनके खिलाफ ED, CBI और इनकम टैक्स छोड़े गए हैं और इनसे इन चार सालों में बीजेपी पार्टी को 335 करोड़ रुपया चंदा मिला है। एक करोड़ नहीं, दस करोड़ नहीं, सौ करोड़ नहीं, 335 करोड़ रुपया। और ये डिक्लेयर्ड है, ये घोषित किया गया है बीजेपी की ओर से। और ये सब जानकारी इलेक्शन चुनाव कमीशन के वेबसाइट पर आपको मिल जाएगा। 30 कंपनियाँ हैं, इन चार साल में 335 करोड़ रुपया चंदा बीजेपी को मिला है। और हम समझते हैं, ये मानना है, बिल्कुल साफ सपूत है कि ये हफ्ता वसूली और कुछ नहीं है। कुछ ऐसी कंपनियाँ हैं जो 2018 के पहले कभी बीजेपी पार्टी को चंदा नहीं दी थी। 2018 के बाद उन्होंने चंदा देना शुरू किया। कुछ ऐसी पार्टियाँ हैं जिन, कुछ ऐसी कंपनियाँ हैं जिनके खिलाफ जो कार्रवाई शुरू की गई है वो कांग्रेस पार्टी को चंदा दिया करते थे पहले, वो कांग्रेस पार्टी को भी चंदा देना बंद कर दिए हैं। कंपनियों के खिलाफ जो कार्रवाई करनी है आप कीजिए। अगर कोई कानून का उल्लंघन हुआ है तो जरूर कार्रवाई होनी चाहिए, पर धमकी देकर, ED के द्वारा धमकी देकर, CBI के द्वारा धमकी देकर और इनकम टैक्स के द्वारा धमकी देकर उन्हीं कंपनियों से, उन्हीं निजी कंपनियों से चंदा देना, मैं समझता हूँ ये बिल्कुल साफ दर्शाता है कि मूल मकसद क्या था ED, CBI और इनकम टैक्स की जाँच का। मूल मकसद यही था, हफ्ता वसूली। ये ब्लैकमेल की राजनीति का एक मिसाल है।
तो हमारे ओर से हमारे महासचिव संगठन ने वित्त मंत्री को लिखा है कि ये बिल्कुल नामुमकिन है। हालाँकि मोदी है तो मुमकिन है, ऐसा ही, ऐसे ही जो कारनामे होते हैं इन्हीं के कार्यकाल में हुआ है। कभी किसी राजनीतिक दल का खाता बंद नहीं हुआ है, किसी पर इनकम टैक्स का नोटिस इतनी भारी मात्रा में नहीं आया है और इस तरह किसी निजी कंपनियों के खिलाफ कार्रवाई नहीं की गई है ताकि उनसे आप चंदा हासिल करें। तो हमने इसकी जाँच की मांग की है। हमने सवाल भी उठाए हैं वित्त मंत्री से, जो आप पढ़ेंगे। तो हमने तीन सवाल उठाए हैं। एक सवाल तो यह है कि क्या आप, आपने तो अर्थव्यवस्था पर श्वेत पत्र प्रकाशित किया, क्या आप हफ्ता वसूली पर एक श्वेत पत्र प्रकाशित करेंगे? क्या जनता को विश्वास में लेंगे कि आपके पार्टी को चंदा मिला है, कहाँ कहाँ से चंदा मिला है? और ये विषय और भी महत्व रखता है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि इलेक्ट्रल बॉन्ड परियोजना हमारे संविधान के खिलाफ है। दूसरा जो सवाल हमने उठाया है कि आप अगर, जैसे कि आप दावा करते हैं कि आप का फाइनेंसिंग, दल का फाइन, पार्टी का फाइनेंसिंग बिल्कुल पारदर्शिता से होता है, आपको कोई छुपाने की जरूरत नहीं है। अगर ये बात सही है कि जो सम, जो जानकारी आई है चुनाव आयोग के वेबसाइट में जो जानकारी ली गई है इन न्यूज़ पोर्टल के द्वारा, क्या उसका आप खंडन करेंगे? क्या आप उसका खंडन करेंगे कि इस कंपनी ने जिसके खिलाफ CBI, ED और इनकम टैक्स की जाँच हो रही है, उसी कंपनी से आपको ये चंदा नहीं मिला है? क्या आप ये इससे इनकार कर सकते हैं कि पिछले चार सालों में 335 करोड़ रुपया बीजेपी के खाते में आया है? ये इलेक्ट्रल बॉन्ड के द्वारा नहीं, ये ED बॉन्ड है, CBI बॉन्ड है, इनकम टैक्स बॉन्ड है, इलेक्ट्रल बॉन्ड नहीं। ये कंपनियों के नाम भी सब लोग जानते हैं इस वेबसाइट के माध्यम से। और तीसरा सवाल जो हमने कहा है कि अगर आपकी नीयत साफ है, अगर आपने कुछ गलती नहीं की है, कि क्या आप एक सुप्रीम कोर्ट द्वारा मॉनिटर्ड जाँच को स्वीकार करेंगे? क्योंकि आप बार-बार कहते हैं कि हम लोकतंत्र को साफ करना चाहते हैं, हम फाइनेंसिंग को साफ करना चाहते हैं, हम पारदर्शिता लाना चाहते हैं। इसी दावे के साथ आपने इलेक्ट्रल बॉन्ड की घोषणा की थी, जो सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया है कि वो कानून के खिलाफ और संविधान के खिलाफ था और ये लोकतंत्र के लिए बहुत खतरनाक साबित हुआ है। तो क्या अगर आपकी नीयत साफ है, अगर आपको को छुपाने के लिए कुछ नहीं है, तो इन तीन सवाल जो कांग्रेस पार्टी ने उठाए हैं और हमारे महासचिव संगठन ने वित्त मंत्री को लिखा है, क्या उसका जवाब आप देंगे कि नहीं? तो साथियों, संक्षिप्त में मैं फिर से दोहराऊँगा, एक तरफ उत्पीड़न और प्रतिशोध की राजनीति कांग्रेस पार्टी के खिलाफ, उसको आर्थिक रूप से अपंग करने की प्रयास, और दूसरे तरफ निजी कंपनियों के खिलाफ ED, CBI और इनकम टैक्स का दुरुपयोग ताकि उनसे हफ्ता वसूल हो। मोदी सरकार की नीति साफ है, एक कंपनी को फायदा, बाकी कंपनियों को पीड़ा। एक कंपनी को फायदा, जो कंपनी मुंबई अंतरराष्ट्रीय एयरपोर्ट को कब्जा में करती है और जो प्रमोटर थे जो मुंबई एयरपोर्ट को लागू कर रहे थे, उनके खिलाफ ED और CBI की जाँच करवाई और वो बेचारा कहा कि हमसे इससे कुछ लेना देना नहीं है, अगर आप मुंबई एयरपोर्ट लगाना चाहते हो ये लीजिए मुंबई एयरपोर्ट की चाबी। धमकी लेकर उस कंपनी ने मुंबई एयरपोर्ट पर कब्जा पाया। तो एक कंपनी को फायदा और बारह बाकी सारे कंपनियों को पीड़ा, ED, CBI और इनकम टैक्स संस्थाओं के द्वारा। और अगर उन आपको राहत चाहिए तो बीजेपी को चंदा दीजिए। 335 करोड़ रुपया ऐसे ही इकट्ठा हुआ है। ये हफ्ता वसूली रणनीति है, हफ्ता वसूली पार्टी है, हफ्ता वसूली सरकार है। तो ये लोकतंत्र को कमजोर करता है, ये लोकतंत्र के खिलाफ है और बिल्कुल साफ है कि प्रधानमंत्री, गृह मंत्री, भारतीय जनता पार्टी कुछ भी कदम लेने के लिए तैयार हैं जो गैर कानूनी हैं, जो हमारे संविधान के खिलाफ हैं, लोकतंत्र तांत्रिक सिद्धांतों के खिलाफ हैं, ताकि वो किसी भी हालत में सत्ता में वापस लौट आएँ। पर हम समझते हैं कि जनता जान गई है, इन सब कारनामों से तंग आ गई है और आज आप देख रहे हैं किसानों के खिलाफ राष्ट्रीय सुरक्षा कानून लगाने की घोषणा भी हुई है, नेशनल सिक्योरिटी एक्ट लागू करने की घोषणा हुई है। एक हमारे प्रधानमंत्री हुआ करते थे जिन्होंने नारा दिया था हमारे देश को, जय जवान। और आज हमारे देश में एक प्रधानमंत्री हैं जो नारा दे रहे हैं जेल जवान, जेल किसान। जय किसान नहीं, जेल किसान।
तो यह हकीकत है, बौखलाई हुई है, घबराई हुई है, परेशानी में है मोदी सरकार, बहुमत दिखाई नहीं दे रही है। कुछ भी कहें, 370, 400, कोई नंबर, कोई आंकड़ा लें, पर वो जान गई है कि सत्ता में आना उनका वापस वापसी बहुत मुश्किल हो रहा है दिन बाय दिन। तो यही वजह है कांग्रेस पार्टी के खाते को बंद करना, निजी कंपनियों को तंग करना, किसानों को जेल में डालना, ये सब असली चेहरा मोदी सरकार का देश के सामने दिखाई दे रहा है। ये खत की कॉपी आपको मिल जाएगी जो अंग्रेजी में और हिंदी में दोनों में आज हमारे महासचिव संगठन ने वित्त मंत्री को भेजा है। शुक्रिया। Just circulate all the letters. Yeah. Yeah. हाँ जी, मैं आरोप नहीं लगा रहा हूं। देखिए, ये शब्द मत कहिए कि I am alleging, मैंने एलेज को नहीं किया है, मैंने आरोप नहीं लगाया। ये सब जानकारी चुनाव आयोग के वेबसाइट पर कोई भी प्राप्त कर सकता है। ये वेबसाइट पर है, ये पार्टी द्वारा जानकारी दी गई है, ये कंपनियों का नाम है, किन के खिलाफ ईडीआई, ED, CBI और इनकम टैक्स की जांच हो रही है, वो भी पब्लिक में है। वो तो ये हम कोई आरोप नहीं लगा रहे हैं, जो वास्तविकता है वो हम देश के सामने रख रहे हैं कि 30 कंपनियां हैं, इनके खिलाफ ED, CBI और इनकम टैक्स की जांच हो रही है और इन्हीं तीन तीस कंपनियों ने पिछले चार वित्तीय सालों में 335 करोड़ रुपया चंदा बीजेपी को दिया है। उस पर सवाल है, तो ये आरोप नहीं है, ये सवाल है।
Sir, sir, you are जानना चाह रहा था। Asking for SC monitored uh, probe into this?
We've asked, we have raised three questions of the finance minister. One, you put a white paper on the economy. Will you, are you prepared, if you think you're claiming that you are transparent in party funding, will you come up with a white paper on party finances? Number one. Number two, the second question that we have asked is that if you have nothing to hide, then will you rebut point by point all the information that has come out on the 30 companies and their links with the BJP over the last four years, whether they are being investigated, which is a fact, whether they have funded the BJP, which is also a fact. If it's not a fact, you rebut it. That's the second question. And the third question we are asking, if you have nothing to hide, will you agree to a Supreme Court monitored investigation into the misuse of the ED, CBI, and income tax? Let me make it absolutely clear. When the law is broken, if there is evidence to show that the law is broken, please investigate.
But if you use investigation as a means of blackmail to force the companies, these companies, 30 companies that are being investigated, they have contributed 335 crores to the BJP, which is a documented fact. Will you return this 335 crores till those 30 companies' innocence or guilt is established? While the investigation is going on, you have collected 335 crores. What does it mean? That means you're using investigation as a tool of blackmail. ये हफ्ता वसूली है और कुछ नहीं है। ये ईमानदारी की जाँच नहीं है।
So is it not a so is it, is it not a question of credibility of ED also?
It is a no, we all know that the ED, the CBI and the income tax dances to the tune of the Prime Minister. पिछले पाँच छह सालों में जो कानून के संशोधन लाए गए हैं, इनकम टैक्स के कानून में जो संशोधन किया गया है, पीएमएलए कानून में जो संशोधन किया गया है, वो अफसरों को भयंकर अधिकार देता है। इस पर पार्लियामेंट में चर्चा नहीं हुई क्योंकि वो मनी बिल के द्वारा ये संशोधन लाए थे। और मैंने खुद सुप्रीम कोर्ट में आपत्ति जताई है और मेरा एक केस वहाँ पेंडिंग है। सारे के सारे संशोधन, मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट के संशोधन, इनकम टैक्स एक्ट के संशोधन, सारे के सारे संशोधन मनी बिल के द्वारा लाए गए हैं ताकि राज्यसभा में उसका कोई चर्चा ना हो और उस पर कोई बहस ना हो। तो ये जो अधिकार दिए गए हैं, भयंकर अधिकार दिए गए हैं अफसरों के हाथ में, भयंकर अधिकार दिए गए हैं। इंडिया गठबंधन की सरकार आएगी, ये सारे संशोधनों का इसकी समीक्षा हम करेंगे और जो अधिकार, जो अधिकारी हैं उनको जो हक दिया गया है उसकी हम जरूर दोबारा उस पर हम विचार करेंगे।
सर ये जो तीस कंपनी आप बात कर रहे हैं, क्या आप लोग उनके टच में हैं और क्या उनको मदद करेंगे?
नहीं नहीं, मैं, मैं उनके टच में नहीं हूं। ये तीस कंपनियां की लिस्ट अगर आपको चाहिए, आप वेबसाइट पर जाइए, जिस डिजिटल वेबसाइट को बड़े धैर्य शैली से वो, वो मेन स्ट्रीम मीडिया के नहीं थे, पर उन्होंने इन तीन तीस कंपनियों को नाम भी दिए हैं, मेरे पास है वो नाम। और ये तीस कंपनियों के खिलाफ जाँच हो रही है और इस तीस कंपनियों के नाम बीजेपी ने जो कागजात दिए हैं इलेक्शन कमीशन को कि कहां कहां से हमें चंदा मिला है, इलेक्टोरल बॉन्ड से नहीं और कहीं से जो चंदा आता है उसको डिक्लेयर करना पड़ता है। तो ये सब इलेक्शन कमीशन के वेबसाइट से ही हासिल गई, की गई जानकारी है। हम, हम कंपनियों से हमारा कुछ लेना देना नहीं है। मैं आपको बता दूँ कि इन तीस कंपनियों में से सिर्फ तीन या चार कंपनियाँ हैं जो कांग्रेस पार्टी को चंदा दिया करते थे। ज्यादातर इन तीस, तीस कंपनियों में से तेईस कंपनियाँ हैं, तेईस कंपनी, तीस में से तेईस कंपनियाँ हैं जिन्होंने 2018 के पहले बीजेपी को कुछ चंदा नहीं दिया था। मैं आपको और जानकारी दूँगा। ये तेईस कंपनियाँ जो हैं 2018 के पहले बीजेपी के साथ उनका कोई ताल्लुकात नहीं था, पर 2018 के बाद इन 23 कंपनियों ने करीब 188 करोड़ रुपया, 188 करोड़ रुपया चंदा दिया है इन 23 कंपनियों ने, जो 2018 तक कोई कोई नाता नहीं था। जाँच शुरू हुई, ED, CBI, इनकम टैक्स छोड़े गए और 188 करोड़ रुपया बीजेपी को मिला। ये हफ्ता वसूल है।
सर एक सवाल इधर।
हाँ जी, एक मिनट आ रहा हूं, एक मिनट।
सर, जिन पर जिन पर आरोप आप लगा रहे हैं उनसे आप सवाल पूछ रहे हैं अपने मन से, वो तो ठीक है, लेकिन आप उन्हीं से जाँच की मांग भी कर रहे हैं। क्या इस मामले को लेकर कांग्रेस सीवीसी या लोकपाल या for that matter Supreme Court जाएगी कि जो गंभीर मामला है?
बहुत सारे दरवाजे हम खटखटाएँगे, इसको यहाँ तक नहीं है। पहला कदम हमने लिया है, पहला कदम हमने वित्त मंत्री को अवगत कराया है, क्योंकि वित्त मंत्री को पूरी जानकारी नहीं हो, हो सकता है वो नहीं जानती होंगी। तो वित्त मंत्री को आज सुबह खत गया है, तो अभी और भी दरवाजे खटखटाएँगे, इसको हम यहाँ नहीं छोड़ेंगे। हमारे खिलाफ खातेबंदी की जो कार्रवाई की जा रही है वो अलग है, वो लड़ाई हम लड़ते रहेंगे, पर ये ईज ऑफ डूइंग बिजनेस वाली सरकार है, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस वाली सरकार है, और उसी सरकार का असली चेहरा हफ्ता वसूली है। तो जहाँ कहीं हमें जाना है, लोकपाल, सीवीसी, हम जरूर जाएँगे, ED को भी हम खत लिखेंगे, पर पहला कदम हमने वित्त मंत्री को लिखा है।
सर आप कह रहे हैं इंडिया सरकार आएगी तो आप इन कानूनों को बदलने की बात कर रहे हैं।
ब-, बिल्कुल।
उसके पह, उसके पहले चुनाव में जाने से पहले लग रहा था इंडिया गठबंधन की गाड़ी पटरी उतर गई, ममता साथ नहीं आ रही थी, एनसी अलग हो रही थी, लेकिन अब राहुल गांधी के आने के बाद बात कर रहे हैं कि ममता बनर्जी से भी बात हो रही है, एनसी से भी बात हो रही है, तो क्या इंडिया गठबंधन वापस पटरी पे आ रहा है?
मैं पहले से, पहले दिन से कह रहा हूँ, पिछले 40 दिन से कह रहा हूँ, भारत जोड़ो न्याय यात्रा के समय खास तौर से पश्चिम बंगाल में 6 दिन लगातार सुबह दोपहर शाम मैं कहता रहा, पर मुझे पता नहीं कि आप सुनते हैं रहे कि नहीं, पर मैं जरूर कहता रहा कि ममता बनर्जी के साथ बातचीत अभी भी जारी है, दरवाजे बंद नहीं है।
समाजवादी पार्टी के बारे में भी ये कहा करता था। लोग कहते थे आप कैसे कह सकते हैं, पर समझौता तो हो गया है। आम आदमी पार्टी के साथ अभी एक दो दिन में अंतिम रूप दिया जाएगा। ममता बनर्जी के साथ भी बातचीत चल रही है। अंतिम रूप अभी गठबंधन को पश्चिम बंगाल में नहीं दिया गया है। बातचीत चल रहा है।
एनसी से ही बात दोबारा हो रही है क्या?
किससे?
नेशनल कॉन्फ्रेंस, क्योंकि फारूक अब्दुल्ला साहब ने बीच में कहा था।
सभी पार्टियों के साथ बातचीत चल रही है। नेशनल कॉन्फ्रेंस, डीएमके, एनसीपी और शिवसेना उद्धव ठाकरे के साथ तो अंतिम रूप दिया, दे दिया गया है। पर अभी सवाल जो उठ रहे हैं खास तौर से पश्चिम बंगाल और जम्मू और कश्मीर के संदर्भ में उठ रहे हैं। मैं कह सकता हूं आपको औपचारिक तौर से कि इन दोनों राज्यों में हमारे बातचीत इंडिया गठबंधन के सहयोगी दलों से जारी है।
सर, सर, क्या अधीर दा नाराज हैं जो बातचीत चल रही है टीएम?
मैं उनके भावनाओं पर क्या, क्या, क्या टिप्पणी कर सकता हूं?
सर, सर राहुल गांधी लगातार भारत जोड़ो न्याय यात्रा में ओबीसी, आदिवासी और दलित का मसला उठा रहे हैं, लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इंडी अलायंस पे हमला किया कि
नहीं, आप ये, ये हफ्ता वसूली के बारे में मुझे पूछेगा प्लीज। थोड़ा प्रधानमंत्री की रणनीति मत अपनाइए, डाइवर्ट मत कीजिए। हफ्ता वसूली का विषय है, मैं आपका सवाल जवाब दूंगा, दूंगा, पर जो विषय जो है उस पर आप रहिए।
बंगाल का कब तक फाइनल हो
सर आ गया था।
बंगाल का कब तक फाइनल हो सकता है?
हो सक, मैंने कहा, मैंने पहले भी कहा, हमारे राजनीति में दो दिन बड़े लंबे समय का, लंबे समय होता है।
Trinamool Congress has officially said that even with binoculars, we can't see a third seat.
We can't?
See a third seat.
Who is saying?
The Trinamool Congress.
Uh, let, Trinamool Congress has said many things. Trinamool Congress has also said we are committed to the India Gathbandhan. In, uh, the, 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 the leader, the supreme leader of the Trinamool Congress has said that she is committed to defeating the BJP, that she wants the India Gathbandhan to be strengthened. In politics, people say many things depending on circumstances. They are reacting to certain situations.
sir, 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 India गठबंधन को लेकर के
गठबंधन पे बात कर रहे हैं, क्या बीएसपी के कुछ सांसद कांग्रेस के संपर्क में ऐसी खबर आ रही है, क्या उनको लेंगे अगर वो आते हैं तो?
Uh, अभी देखिए अमरोहा में क्या होगा। कल अमरोहा है, अमरोहा में भारत जोड़ो न्याय यात्रा अब मुरादाबाद से हम शुरू कर रहे हैं दस बजे, तो पहला संकेत आपको अमरोहा में मिलेगा।
वो तो अमरोहा का एमपी ऑलरेडी ट्वीट कर रहा है।
आप देखेंगे अमरोहा में पहला संकेत मिलेगा।
सर, इंडिया गठबंधन को लेकर के बीजेपी और प्रधानमंत्री की तरफ से कहा जा रहा है कि वो जाति
यही सवाल आप पूछ रहे हैं ना यार, वही सब, उन्हीं का सवाल है।
पीएम ने बोला,
तो हफ्ता वसूली के बारे में पूछो यार, हफ्ता वसूली के बारे में,
सर पीएम ने बोला, प्रधानमंत्री पे तो बोलिए, डरिए मत,
सर अलायंस अगर इंडिया अलायंस सर
हफ्ता वसूली के बारे में,
प्रधानमंत्री से डरिए मत।
इंडिया अलायंस की बात करें तो अभी तक यहाँ पर सीट शेयरिंग फाइनल नहीं हो पा रहा है। बीजेपी जो है फर्स्ट
हफ्ता वसूली, हफ्ता वसूली, हफ्ता वसूली पर आइए, हफ्ता वसूली।
फर्स्ट वीक ऑफ मार्च कर रही है।
हफ्ता वसूली, हाँ, good man,
You said that you you said that you know you said that the government BJP government is indulging in politics of uh, blackmail
सवाल वसूली।
yes.
by forcing by misusing the agencies. But is there any any evidence that these 30 companies who donated to the BJP have been let off in any of these cases so far?
अरे investigations are on. The worst thing, the worst thing in, don't you, in India process is punishment. In Indian system process is punishment. सिर पर ये लटका के रहो तभी तो आप पटरी पर आओगे। आपको छूट दिया जाएगा तो आप भूल जाओगे। जब तक ये तलवार है, ED का तलवार, CBI का तलवार, इनकम टैक्स का तलवार आपके सिर पर है, आप पटरी पर रहोगे, चंदा देते रहोगे, जाँच बंद हो जाएगी, आप चंदा भी भूल जाओगे, बीजेपी को भी भूल जाओगे। समझ गए? रणनीति की क्या है? रणनीति ये है, ये तलवार लटका के रहो बस, तब देते रहोगे आप, हफ्ता वसूली होते रहेगी।
ये क्या 2018 से पहले का?
2018-19 और 2022-23 के बीच में, इन चार सालों के बीच में ये जानकारी है। जो जानकारी दी गई है, जो प्रकाशित भी हुआ है, 235 करोड़ का, 30 कंपनियों का, 2018-19 और 2022-23 के बीच में, चार सालों के बीच में।
जयराम सर, इस हफ्ता वसूली पर क्या आप इन तीस कंपनियों को कन्विंस कर पाएँगे कि वो भी आए आपके साथ मीडिया में बात करें?
नहीं नहीं, मैं आप स्पष्ट कह दूँ, 30 कंपनियों के संपर्क में हम नहीं हैं। इन 30 कंपनियों के साथ हमारा कोई लेना देना नहीं है। हालाँकि मैं इन 30 में से 8 या 9 मालिकों को अच्छी तरह से जानता हूं, मैं उनकी जन्मपत्री में भी जानता हूं।
जयराम जी तीन सौ पैंतीस जयराम जी
तो, तो पर हमारा इन कंपनियों से लेना देना नहीं है, हमें लेना देना है हफ्ता वसूली सरकार से। ये चंदा वसूली जो हुई है, आप एक तरफ कह रहे हैं हम इलेक्ट्रल बॉन्ड लाएँगे, पारदर्शिता लाएँगे, और उसके साथ साथ आप ED और CBI और इनकम टैक्स के द्वारा आप चंदा इकट्ठा कर रहे हैं इन कंपनियों से, उसके खिलाफ हम हैं। और जैसा कि मैंने कहा, एक कंपनी को फायदा और सारे बाकी कंपनियों को पीड़ा, ये ईज ऑफ डूइंग बिजनेस थोड़ी है। हाँ जी,
साहब ये तीन सौ पैंतीस बोल रहे हैं या दो सौ पैंतीस करोड़ है?
अरे यार फिर से मैं बताऊँ, 30 कंपनियाँ हैं।
नहीं, करोड़ कितने?
कल मैं एक मिनट सुन, सुन ना, मैं चौथी बार पांचवी बार दोहरा रहा हूँ, 30 कंपनियाँ हैं, 335 करोड़ रुपया चंदा इकट्ठा हुआ है 2018-19 और 2022-23 के बीच में। इन 30 कंपनियों में से 23 कंपनियाँ ऐसी हैं जो 2018 के पहले कभी बीजेपी को चंदा नहीं दी थी, पर 2018 के बाद इन 23 कंपनियों ने सौ अट्ठासी करोड़ रुपया बीजेपी के खाते में जमा किया है।
In the light of the uh, Supreme Court's unconstitutional electoral bonds, their numbers will now be, you know, you'll have to do some data analysis.
No no sorry it is not Supreme Court's unconstitutional.
I mean, Supreme Court has said
It is Supreme Court's decision to declare electoral bonds is unconstitutional.
unconstitutional.
So slight correction.
In that, yeah, in that, in that context, now the government has to declare through the ECI, through SBI, the details. On the 13th of March, that will come out. With KYC and data analysis, we'll be able to speak. Do you want the commission of inquiry into the entire, because even you have been getting money from various uh, political parties.
See, there are two issues here. There is an electoral bonds issue and there is this issue which has nothing to do with electoral bonds. हफ्ता वसूली और इलेक्ट्रल बॉन्ड्स का कोई नाता नहीं है। ये नॉन इलेक्ट्रल बॉन्ड है। इलेक्ट्रल बॉन्ड में जो सुप्रीम कोर्ट का आदेश आया है उसका शत प्रतिशत हम चाहते हैं वो लागू हो और सभी पार्टियों पर लागू हो, हमें कुछ छुपाने की जरूरत नहीं। पर ये जो नई जानकारी आई है कि आप एक तरफ इलेक्ट्रल बॉन्ड से आप चंदा इकट्ठा कर रहे हैं, दूसरी तरफ आप ED, CBI और इनकम टैक्स का भी दुरुपयोग कर रहे हैं ताकि आपको चंदा मिले, उसके खिलाफ भी जांच होना जरूरी है। ये दो अलग बातें हैं। और हम जो सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया है उसका पालन होना चाहिए। जो जानकारी उन्होंने कही है प्रकाशित होना चाहिए। हम, हमें कोई छुपाने की, हमारी नीयत साफ है, तो हम पीछे नहीं हटेंगे। अगर एसबीआई को कहा गया है कि आप बताओ, जानकारी दो, इलेक्ट्रल बॉन्ड किसके नाम पर है, हम नहीं कहेंगे ये नहीं हो, क्योंकि पहले दिन से हमारा ये मानना है कि इलेक्ट्रल बॉन्ड गैर कानूनी है, संविधान के खिलाफ है। और ये लीगल, जैसा कि मनमोहन सिंह जी नोटबंदी के बारे में कहा था, इलेक्ट्रल बॉन्ड पर भी कहा जा सकता है ये ऑर्गेनाइज्ड लूट और लीगलाइज्ड प्लंडर है।